को लेके कल गजेंद्र सिंह शेखावत का एक बयान है, साढ़े चार साल के जो है गजेंद्र सिंह शेखावत और अशोक गहलोत की अदावत जो है वो एक क्रिमिनल केस से व्यक्तिगत स्तर पर तू तू मैं मैं के स्तर पर जो अशोक गहलोत की ओर से जो भाषा है केंद्रीय मंत्री के लिए, वो वैसी भाषा अशोक गहलोत की पहले कभी देखी नहीं गई। इवन ऐसा माना जा रहा है कि अब जो उन sog के ऑफिसर्स को साफ कहा गया है कि एफआईआर में गजेंद्र सिंह शेखावत को किसी भी तरह लाया जाए। और इसमें एक और पहलू मैं बताना चाहूंगा, हाई कोर्ट ने Rajasthan सरकार को फटकार लगाई है कि सरकार पहले कहती है गजेंद्र सिंह शेखावत आरोपी नहीं है, अब उन्होंने जैसे ही प्रार्थना पत्र पेश किया कि वो हमारा जवाब गलत था, तो जो जस्टिस न्यायमूर्ति ने
आप इससे अंदाज लगाइए कि एक मुख्यमंत्री जिस केंद्रीय मंत्री को निपटाना चाहता है उसके खिलाफ भी अगर अदालत में वो प्रॉपर तरीके से नहीं जा पा रहे हैं तो फिर ये नकल वकल वालों के खिलाफ किस तरह से कार्रवाई होगी।
जी।
और दूसरी बात, जो मैं, जो मैंने कुछ वकीलों से बात की, जो कानून के जानकारों से बात की, उनका कहना है कि ये केस अब अगले कुछ दिनों में, क्योंकि अब चूंकि आरोपी बनाया गया है एफआईआर में, तो एफआईआर क्वेस करने के लिए अगर चले जाते हैं गजेंद्र सिंह शेखावत, उनका वकील, तो ये एफआईआर टिकेगी नहीं, क्योंकि इतना फैब्रिकेशन किया गया है या उसको किसी भी तरह से अटकाने की कोशिश की गई है, क्योंकि लीडर चाहता है, नेता चाहता है, इसलिए जब राजा चाहे तो उनके जो कामदार होते हैं उनको करना पड़ता है।
जी। जी।
तो वकीलों को लग रहा है, खासतौर पर गजेंद्र सिंह शेखावत की जो वकील है, उनको लगता है कि ये केस ज़्यादा स्टैंड नहीं करेगा और आने वाले वक्त में हो सकता है इसमें कोई ऐसा फैसला है जिससे गजेंद्र सिंह शेखावत राहत महसूस करे और सरकार की एक बार फिर से चालेदारी हो।
सर, एक केस साथ ही शेखावाटी में जो आया था जिसमें कई सौ करोड़ रुपए का मामला है, जो उसके व्यक्ति क्रूज पे मौज कर रहे हैं, वो वीडियो वायरल हुआ है। दूसरा
खबर ये आई है कि वो जेल से धमका रहे हैं, जेल से सेटलमेंट की बात कर रहे हैं, उस पर कोई अभी तक ये नहीं आया कि सरकार कुछ करना चाह रही है।
जी। तो जी, वो इससे बड़ा घोटाला है। इसके अलावा आदर्श वाला है, नवजीवन का है। हम एज ए thinQ360 हमने पहले एक्सपोज किया था कि विक्रम सिंह इंद्रोई किस तरह से कांग्रेस के लिए काम कर रहा था, उसके बाद वो जेल में है। सरकार ऐसा कोई उपाय क्यों नहीं कर रही जिसपे हम शुरू से कह रहे हैं कि जो पीड़ित हैं उसको पैसा दिलाने के लिए क्या सिविल कार्रवाई अमल में लाई गई है?
देखिए, जिस प्रोसेस से चल रहा है ये केस, अभी तक क्रिमिनल केसेस में, अब वुड्स एक्ट में हो रहा है।
जी। जी।
अभी तो एक सवाल और आ रहा है कि जो रजिस्ट्रार कोऑपरेटिव्स के पास में कंप्लेंट आ गई, एफआईआर आ गई,
जी। जी।
उस एफआईआर को उन्होंने वहां क्यों नहीं भेजा उस एक्ट के तहत, इन्फॉर्म क्यों नहीं किया?
जी।
क्या वजह थी कि इतने लंबे वक्त तक उन्होंने रखा इसको, कि उन्होंने हमारे प्रोसेस को डिले किया, उसको राइट डायरेक्शन में नहीं भेजा और ऐसी स्थिति में उसको फंसा दिया कि वो अगले तीस साल तक उनको न्याय नहीं मिल पाएगा।
जी। जी।